अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइड के साथ बिलकुल फ्री ये पकड़ो पैसा और तुम यह से भाग जाओ बहुत सही मौका है देखो तुमारी ये सुधा मैडम भी नहीं है जो तुमें रोग ले वो तुम बैठी वाँटी सुभा रही है हम बाग जाओ कब उसे देख रहे हैं तुम अपनी मैडम जी के सामने खड़े हो के राग अलापते रहते हो जाने दीजे जाने दीजे तो देखो क्रिस्णा अगर तुम कोई नोटंकी नहीं कर रहे हो सही में जाना चाते हो और चाते हो कि घरवालों की बलाई हो तो भाईया तुम निकल खरवाले जवर्दस्ती भूगर ताल करके बाइटी हुए हैं वो लुग भी खाना खालेंगे और तुम्हारा भी पिंद चूट जाएगा कर से कि मुश्किलों से भागना और ज्यादा मुश्किलों में डाल देता है अशोग जी के हरकतों से यसी खे नहीं हो तुम्हारा है अगर समस्याओ का हान पुता कृष्णा तो उन पर हिंसाम यू लगा रहे हैं अब सब अब क्या सूच रहे हो हम जाओ यासे मिमसा आपने ये क बेडिया है मतलब मतलब यह कि मैं घर छोड़कर नहीं जा सकतो मतलब तुम सब तखावा कर रहा हो है सब नो टंकी कर रहे हो जाने की कहा है ने करोगे तुमनों टंकी, आइसे मुफ्त में रोटी तो कही मिलेगी नहीं तोड़ने के लिए, क्यों? सही कह रहे हैं आप मिंजा, मुफ्त की रोटी अच्छी ही तो लगती है ना? शायद मुझे भी लगने लगी है मौरिंगे चपड़ भी खुमाके तुमारे हमसे मुझोरी करूगे, हमसे देखते हैं लाव, तुम्हारे और तुम्हारे मैटम जी के कारण, घरवाले कित्ते दिन फूखे रहते हैं और तुम्हारे मैटम जी, कित्ते दिन तक बाइट करके, अपने आसू बहाते हैं देखते हैं. अब कोई भूखा ने रहीगा, और मादम जी भी नहीं रहेंगी. मैं उन्हें रोते हुए नहीं देख सकता हूँ. मतलब.. ..तुम.. पाकी घरवालों को रोते हुए देख सकते हुए? नहीं.. क्या करोगे? घरवालों को खाना कहिलाओगे? तुम्हें क्या लगता है तुम खाना खिलाओगी अब आकी खरवाले लो खाना खा देंगे हम जब खालेंगी खाना इत्ता कान्पिडेंस चलो अगर तुम्हें अपनी बात पे इत्ता भरूसा है इत्ता बिस्वास है तो आज हमारे साथ एक सर्थ लगाओ अगर तुम्हारी लाग कोशिसों के बाद भी खरवाले खाना नहीं खाते हैं तो फिर तुम बिना किसी से कुछ कहें बिना नो टंकी करें इस घर से 9-11 हो जाओगे और देखें सारे एपिसोड बिल्कुल फ्री